रादे रादे अवडिवन अनुपूर्णा क्रिश्यों में आप सभी कस्वागत है तो बबढ़साथ में क्या खाएं ये समझ में नहीं आता मार्केट में हरी सबजियां आती हैं कौन से सबजी खाएं तो मैं मार्केट गई मुझे पपीता दिखा तो मैंने पपीता ले आई तो यह पपीता कच्छा है तो इसको आज हम बनाते हैं कच्छे पपीते की रेसिपी जो की बहुत ही ऑथेंटिक रेसिपी है जब भी आपका क कुछ डिफरिंट खानी का मन करें तो आप यह बना के खा सकते हो और महीने में आप कम से कम तीन तर चार बार यह जरूर बना के खाऊगे यह इतनी अच्छी सब्जी आप कच्छा पपीता धूंडोगे तो सबसे पहले हम पपीता को काट लेते हैं और उसके देखिए इसमें अगरक रवीजे हों तो आप उसको निकाल दीजिएगा और इसका यह मुटा मुटा पायट होता है ठोड़ा इसको भी निकाल लेना है क्यूंकि इसमें कोई टेस्ट नहीं होता है और इनके issippiक्षिट होती हैं पीछे से वो निकाल लेना है तो सारे दौनोवत पपीतों को ह काट लेंगे अच्छे से भ्यान से काटिएगा और इसकी सबसी बहुत है बहुत ही यूनिक है और अलग तरीके की सबसी को भी बना किस लोग पता नहीं कर पाएगा ही सबसी किस चेश की है तो इसकी चोटे-चोटे हम टुकडे काट लेंगे ज्यादा चोटे टुकडे भी नहीं करने है एक साइस की रखने है तो यह हमारे पापीता की टुकडे काट लिए इसको वाश कर लिया है अब हम इसको नेट्स स्टेप पे चलते हैं तो यहां पर कढ़ाई में दो से तीन चम हमें एक चीज और बनानी है हमें दो टुमाटर, दो मिर्च्या और आधा इंच अध्रक का टुकडा पीस कर उसका पेस्ट बना लेंके हम काट की टमाटर का यूज़ करेंगे हम पेस की यूज़ करेंगे क्योंकि आजको टमाटर की छिलका होता है वह बहुत ह suspects है और वह ताकि एकदम से रेडिश हो जाए बहुत जादा रेडिश कर लेंगे तो वह जलने जैसा हो जाएगा इस बात का भी आप लोग ध्यान रखिएगा तो देखिए यह पपीता अच्छा से कलरफुल हो गया है अब हम इसको निकाल लेना है जो भी मेरे चैनल पर नए हो प्ली सब चैनल पर गूं कर चले जाते हो सब्सक्राइब कर लीजएगा अगर आपको जो चीज अच्छी नहीं लगती वह भी आप प्लीज बता दीजेगा कोमेंट सेक्षन के जरिए कि आपकी रेसिपी एच्छी है कि नहीं एच्छी आपको कुछ और देखना है तो आप जरूर बत डाल दिया है दो टमाटर दो हरी मिल्चर और अधा इंच अध्रक का टुकड़ा अब हम इसको जब तक यह ओईल उपर से नहीं आ जाएगा तर तक हम इसको चलाएंगे और उसके बाद डालेंगे हरी धनिया तो यह सबजी का कलर हमारा देखे टमाटर कलर कितना अच्छा आया है मैंने तो टमाटर जार से मिक्सर से पीस लिया है अगर आप लोग को कद्दू कस करना है तो आप भो भी कर सकते हो और जो हम यह पपीते निकाले थे वो उसको फ्राइब करके इसमें मिला लेना अच्छे स कोई भी सबजी आप बनाई आप उसको सबसे पहले भून लीचे फिर उसके बाड़े कि उसका टेस्ट बहुत आथा है इसमें डाल दिया है नमक स्वादनस्वार कुछ लोग नमक कम काते हैं कुछ लोग नमक जादा काते हैं तो मेरा मानना है नमक ठीकी डालिए कमी पर जादा हो गया तो बहुत दिक्कत करता है और इसमें डालना है आधा सकप पानी इसको चलाने के बाद 2 से 3 मिनट के लिए धाक कर रख देना है इसको मैंने धाक कर रख दिया है अब 2 से 3 मिनट बाद इसको खोल लेते हैं अब ये हमारी सबजी कई है खुल और देखिए इसका कलर कितना अच्छा आया है, अगर आप कश्मिरी म si failure के पास हो तो आप इसमें कलर देने के लिए डाल सकते हैं, मैंने ना लाल मिर्च का ॥ै राया पिंच कलर के अच्छा हूँ ना करकल लाल मिर्च का दे गंच करो कि ए कष्मीरी मिर्च को साथ कड़ भी नहीं होती है कालर बहुत अच्छा आजाता है तो आप इसमें डेफिनिटली कश्मीरी मिर्च यूज कर सकते हो तो इसके बाद इसमें डाल देना है गरम मसाला और उसको अच्छे से चला लेना है तो यह सबसी हमारी ओल्मोस्ट हो गई है डन फिर से अगर हरे धनिया से हम कुछ ना बात बने हरा धनिया कैसी चीज होती है जो सबसे बेटर होता है जो किसी भी चीज को खिला देता है एकदम से उसमें ग्रेस अजाता है हरे धनिया से कटे धनिया से चिन लोग को कटा धनिया सबंस त Wid po tena ठेग den तो यह हमारे सब्सके को निकालने के बाद कुछ इस सीनिय होगा तो fenotr लाइक शेर और सबस्क्राइब जो भी चैनल पर नए हो ते लोटी आपकेphin पघ्राइब का और कोमेंट शेक्षन में आप अपने विव जरूर दे सकते हों तब तक के लिए राधे राधे